अब्साइब चतिसगर के मुखमंत्री भूपेश भगेल हैं जिनके उपर हिमाचल प्रदेश में कॉंग्रेस की नईया पार लगाने की जिम्मेदारी है सिनियर अबजरबर ने सर आपने तुफानी दौरा किया हिमाचल प्रदेश का कई बार आप आए कई बार गए सबसे बड़ा मुद्दा आपको हिमाचल प्रदेश में क्या लगा सबसे बड़ा मुद्दा है यहां बेरोजगारी और महंगाई आम जनता इसे तरस्त है आये उसके कम होते जा रही है और खर्च हो बढ़ते जा रहा है और इसे पूरे हिमाचल की जनता चाहे हो किसान हो चाहे हो नौजवान हो चाहे घरेलों महिलाएं हो चाहे हो नौकरी प्रदेश के लोग हो उस सब लोग इस बास से तरस्ता है तो इसलिए यह मंगाई जो हम लोगों जमीन में जो अध्यान किया वो यही था और इसके पहले जो चुना हुआ मंडी का और तीन विधान सबागा उसमें भी ये मुद्दे रहे हैं और सरकार होते भी चारों चुनाओं हार गए भारती जन्ता पार्टी तो ये अपने आप बड़ा मुद्दा है और उसको अध्यान करते हुए आखिर लोगों का आया में कैसे विध्य हो इसलिए हम लोगों ने जहां महिलाओं पंदरा सव रुपिया देने के बात कही है तीन सो यून रिता की बिजली बिल माफ करने के बात कही है उसके बाद दूद भी खरिदने के बात है गोबर भी जो जुना है वो लोगों के आया में वृद्धी करने की है तर आतो एक प्रदेश के मुखमंतरी है इन सारे बातों में पैसा काफी ज़ादा इन्वेश्ट होगा काफी ज़ादा पैसा खर्च होगा पैसा आएगा कहा से क्यूंकि जैराम सरकार जो है वो पहले से कर्ज में दोबी हुई है दीखे अर्थ बियुस्था आपको किस प्रकार से घुमाना है पहिया किस दिसा में घुमे इस दिसा में घुमे क्या इस दिसा में घुमे ये लोग इस दिसा में घुमा है तो हुआ क्या अभी जो अर्थ बियुस्था भारती जनता पार्टी की है वो ये है कि आम जनता, चाहे वो मजदूर हो, किसान हो, महिला हो, चाहे नौकरी पेसा लोग हो, वो सब के पैसे निकाल के वो चंद उद्योग पतियों के जेब में डालने काम कर रहा है। हमारी जो निती कांगरेश की निती है, वो लोगों के आयमी वृद्धी हो, मरेगा हमने किया, किसान के रिंड माफी हमने किया, और फूर सिकुरिटी बिल हमने लागो किया, यह सेंटल के बात करें, राजियों में भी लोगों के आयमी वृद्धी हो, तो नौकरी कैसे ज़्य उभ्णत जड़ लोगों दे सकते हैं। रोजगार कैसे ज्याद ज़्याद मिल सके। ये हमारी कोशिश।। तो ये जब ये पैसा आम जंदक जेब में जायेगा, सरकार के पैसा, तो होगा क्या, बजार में पैसा आएगा, लोगों की क्रेश सक्ती बढ़ेगी, और क्रेश सक्ती बढ़ेगी, तो निश्ची तरूप से उन चीजों को व्योग ही बढ़ेगा, तो जब उसमें जब विक् तो टेक्स पी लेगा राजजी को तो यह जो कह रहे हैं कि पैसा कहा साएगा यह सवाल 2018 मुझसे भी पूछा गया चठीज गड़ में जब हमने कहा कि रिन माफी करेंगे 25 कुटल में धान खरीदी करेंगे चार सुनिट तक बिजली बिल आदा देंगे तब यही सवाल भारती जनता पार्टी के दौरा वहाँ भी किया गया था और आज चार साल भी दिए चत्तिस गड़ में वहाँ के तेंदू पत्ता संग्रहा को सुचार हजार रुपे प्रते मानाक बोरा मिल रहा है बिजली बिल चार सुनिरी तक आधा मिल रहा है 35 किलो चावल हर परवार को मिल रहा है और साथ ही 25 रुपे कुंटल ने जो धान खरीदिक बात किये थे वो भी मिल रहा है बलके अब तो बढ़ गया 26-40 रुपे पढ़ रहा है लेकिन जैराम ठाकुर सरकार चार बार हो गया मार्केट से लोन लेते अभी 36 गड़ में इस विप वर्सा मनें एक बार भी लोन ले लिए अबने अपने दम पर इतना सारा काम क्या 36 गड़ में लेकिन ये डबल इंज्जिन सरकार की बात लगाता है रपधान मंतरी कहते हैं हर एक जंसभा में डबल इंजिन, डबल इंजिन की सरकार इतनी सारे राजियों में बीजेपी की सरकार है क्या वाकई आपको लगता है कि केंदर सरकार की तरफ से मदद मिलने पे आपका काम या राज सरकार का काम काफी हासान हो जाता है यदि हिमाचल प्रदीस में केंदर सरकार के तरफ से मदद मिली होती है तो चार बार लोन क्यों लेता है यदि केंदर सरकार से मदद मिली होती है तो राश्री राजमार कितने बनाए केंदर सरकार से यदि लोन मिला मतब सयोग मिला होता तो एक एरपोर्ट क्यों बन पाया, ना सड़क बनी, नहीं एरपोर्ट बना, न लोगों को रोजगार के कोई आउसर प्रदान हुए, न नौकरियों में भरती हुए, न केंदर सरकार से विशेश कोई सहायता नहीं मिली, ने तो 36,000 पत्कियों रिखते हैं, यह केंदर सरकार से मदद मिलती, तो यह पत करने के बाद तो दोर है, 5 साल सरकार के बाद, सरकार के पूरा होने के बाद, anti-incumbency हर एक राज में होती है, लेकिन J.P.नटा कह रहे हैं कि anti-incumbency यहां पे नहीं है, pro-incumbency है, क्या आपको लगता है कि हिमाचल परदेश में pro-incumbency है, देखे, जनता में तो इनके अपने सरकार के उपलब्दियों के अदार पर वोट नहीं मांग रहे हैं वो राष्ट्री और अंतराष्ट्री मूद्दय पार्टी में नडड़ा सहाब को संगठा समालने के जीमेदारी है रेक के इस लोग बागी हो गया है एक बागी को प्रहान मंदी जी खुद फोन करके बात की है परमार जी को और उनकी बात सुनी भी नहीं तो एट जो अंतर विरोध है भारती जनता पार्टी को खूल के सामने जब भारती जनता पार्टी के अंदर में इतना अंतर कला है जो उपर में आ गया है तो जनता में कितनी नाराजी होगी इसको समझा जा सकता है यह किस बागियों वाली बात जब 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 नड़ा से पूछी गई तो उन्हों ने कहा कि सरकार वापस आ रही है बीजेपी की जब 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 चुना अड़ना चाहते हैं बीजेपी के टिकट में दूसरी बात यह है कि जब जनता नाराज होती है तो जनप्रतिधी भी किस सवर बदलते हैं और उस सवर बदला और 11 लोग बागी होगी खड़े होगे जब को अपने पार्टी को क पार्षासित पार्टी बलते हैं, और राष्टी अध्यक्ष यहां है, उसके बावजूद भी, और राष्टी अध्यक्ष खुले आम सिकाया, कि पंदरा साल मुझे दबाया तंग किया है, परमार जी का आप वीडियो देखे होंगे, उन्होंने कहा कि मुझे पंदरा साल तक परसान किया है, तो यहां जाराम ठाकुर सरकार के नाकामी था ही, जेपी नडड़ा साहब के जो निरोंकुस्ता है, उसके जो ताना साही है, उससे भी लोग तरस्ते हैं। मुझे कतके नेता थे, छैसे बार वो मुख्य मंतरी रहे, केंदरी मंतरी रहे, और यहां की विकास में उसको बड़ा योगदार रहा, विकास पुरूस के नाम से उसको याद करते हैं। लेकिन एक बात है, कि मैं आसाम में भी था, महां गोगई साब मुख्य मंतरी रहे ति मुख्य मंतरी रहे हैं। लेकिन कांग्रेस के जो नीती है, उसमें जब राज्य में जब विपक्षम होते हैं, तो हम किसी चेहरे पर चुनाओ नहीं लड़ते हैं। में तो कांग्रेस आती है, कांग्रेस अगर सत्ता मेहत बीजेपी आती है, क्या इस बार राज भी बदलेगा और रिवाज भी बदलेगा। निश्यतरुप से ये परंपरा कायम रहेगी और परंपरा कायम के कारण एक महत्वपूर्ण है, आर्थिक निती है, उसमें अस्पल रहे भारती जनता पार्टी, और हम लोगों जो अर्थ ब्योस्था, किस प्रकार से संचालित होगी, ये रूप रेखा जनता के सामने रख होती है, और जहां भी चुना होते हैं, तो महां पर वो कहती है, कि हम कमन सिविल कोड लाओ करेंगे, उनिफॉर्म सिविल कोड लाओ करेंगे, इसका कितना आसार हमाचल परदेश में देखने को मिल गा, क्योंकि उन्होंने अपने गोष्णा पत्र में इसको रखा हैुआ महां उन्होंने कहा था कामन सिविल कोड के बारे में, लेकिन साल भर हो गया, उनकी सरकार बने लाओत नहीं बढ़ा हुआ, तो जिन जिन राजुम में भारति जंता पारटी सरकार वहां लाओ नहीं किये, तो यहां किस प्रकार से बात कर रहा है है, और इसको केंदर की करना चाहते हैं और जन्ता एक बार गुम्राह हो सकती बार बार नहीं हो सकती हिमाचल प्रदेश में कहा जाता है कि नरेंद मोदी काफी लोग्ता इंखर है और वह मचल प्रदेश को अपना दूसरा घर भी बताते हैं है अग्य विर स्कीम का सक्ष metropolitan Somati प्राद मंति जी तु पुरदेश के प्रदेश के प्रदेश नेता है, इब अखर के प्रदेश रहा है? पूरा देस अंका है और देस के प्रदान बंति आंje है, लेकिन एए आप यह कहें कि मेरा दूसरा घर है तो दूसरे प्रदेस के साथ उप्यक्षा नहीं कर रहे हैं आप तो आप केवल वोट ले ले इस प्रकार के बात करें ते तो अच्छी बात नहीं है तो अच्छी बात नहीं है तो प्रधान मंत इस तर के यहीं माच्याल में भी भोगना पड़ेगा उनको.